Hello everyone, good morning. आज हम क्लास वन मैथ के chapter ten shapes around us के पेज नंबर 110 में जो दिया हुआ है ये क्वेश्चन आंसर आज हम करेंगे। देखो, tick the figures that have the same shape, जिसका शेप या आकार सेम होगा जिस ऑब्जेक्ट्स के साथ या फिगर्स के साथ, उसको वहाँ पर टिक करना है। तो पहला है ये कोन, कोन का शेप, तो कोन के शेप के साथ इनमें से किसका शेप कोन की तरह है वहाँ पर हम टिक करेंगे। तो ये है आइसक्रीम, कोन वाला आइसक्रीम, तो ये कोन की तरह ही है क्योंकि इसका एक कोन के जैसे एक वर्टेक्स होता है। आइसक्रीम का भी एक वर्टेक्स है और एक स्लेंटेड साइड भी है और इसके टू फेसेस है, इसका भी टू फेसेस है। तो आइसक्रीम का शेप कोन की शेप के साथ सेम है, तो यहाँ पर टिक करना, ठीक है। Then sphere, sphere मतलब इसे सर्किल की तरह जो गोलाकृति चीज़ें, तो इसके साथ इसके शेप के साथ इन तीनों में से किसका शेप सेम है, तो बॉल का शेप स्फीयर के साथ सेम है, तो यहाँ पर टिक करना, ठीक है। Then cuboid के साथ किस ऑब्जेक्ट का शेप सेम है, बुक का, क्योंकि क्यूबॉइड का ट्वेल्व साइड्स होता है, बुक का भी ट्वेल्व साइड्स होता है, इसका एट कॉर्नर्स होता है, इसका भी एट कॉर्नर्स है, तो ये इस दोनों का शेप सेम है, तो यहाँ पर टिक करना। बुक का शेप क्यूबॉइड के शेप के साथ सेम है, तो यहाँ पर टिक करना। Then ये है सिलेंडर, सिलेंडर के साथ इन तीनों में से किस ऑब्जेक्ट्स के शेप सेम है, देखो ये है पाउडर बॉक्स, ये है सिलेंडर और ये है प्रेशर कुकर। तो सिलेंडर का नहीं होगा, पाउडर बॉक्स का शेप सिलेंडर की तरह होता है, तो यहाँ पर पाउडर बॉक्स के ऊपर टिक करना। Then cube, cube के शेप के साथ इनमें से किसका शेप सेम है, क्यूब के साथ। डाइस का, क्योंकि क्यूब के जैसे एट कॉर्नर्स होते हैं, डाइस के भी एट कॉर्नर्स होते हैं, सिक्स साइड्स होते हैं और ट्वेल्व सॉरी सिक्स फेसेस होते हैं और ट्वेल्व साइड्स होते हैं। वैसे ही क्यूब का भी सेम ही है, तो डाइस क्यूब की शेप के साथ सेम है, तो यहाँ पर डाइस के ऊपर टिक करना। तो इसका क्वेश्चन का आंसर्स अपने अपने बुक में ये करना।